Hello everyone, welcome to our YouTube channel Design Your Dreams आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि हम अपने LKG क्लास यानि की जूनियर क्लास के बच्चों को आलफाबेट्स की प्रक्टिस करवाने के बाद और किस तरह से आलफाबेट्स की प्रक्टिस हम अलग-अलग तरीके से करवा सकते हैं जिससे की हम बच्चों को पिच्चेज की पहचान करना, छोड़ी-छोड़ी वर्ड्स को रीट करना, उसे लिखना, ये सबी कुछ सिखा सकते हैं तो चली वीडियो को शुरू करते हैं, यदि वीडियो आपको हेल्फुल लगे, तो प्लीज इसे लाइक शरूर करें, शेर करें, साथ ही साथ आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें, जिससे की जब भी मैं कोई वीडियो अप्लोट करूँ, तो वो वीडियो आप तक पहुत सके, तो चली वीडियो को शुरू करते हैं, जैसे आल्फा बेट्स की प्रैक्टिस तो हमें बच्चों को रेगुलर करवानी ही है, जिससे की उनकी बेस अच्छी हो सके, उसके बाद हमें इस तरह से कुछ सिंपल पिच्चर स्टॉ करके देना है, और एक तरफ अच्छान करना सिखेंगे, लाइक A, A for क्या होता है, A for Apple, तो Apple के साथ मैच किया जाएगा, U for Amrela, S for Sun, F for क्या हो जाएगा, F for Fish and T for Tree, ऐसे ही इस तरफ का भी मैच करेंगे, C for क्या हो जाएगा, C for Cup, B for Ball, L for Leaf, M for Moon and H for House, तो ऐसे ही बच्चों को आप पिच्चर स्ट बना कर आल्फा बेट्स मैचिंग एक्टिविटी करवा सकते हैं, Second Worksheet है, Choose Small Letter and Write in Correct Place, यहाँ पर कुछ Small Letters लिखे गए हैं, इसे बच्चों को Correct Place पर लिखना है, इस तरफ के एक्टिविटी के तुरू हम बच्चों को Capital और Small दोनों ही लेटर के पहचान एक साथ सिखा सकते हैं, जैसे यह Capital Letter का जी है, तो Small Letter का जी कहाँ पर है, यहाँ पर, तो इसे बच्चों को चूज करके Correct Place पर फिल कर देना है, Capital U, Small Letter U, Capital M, Small Letter M, ओके, तो इस तरह से बच्चों को यह वाली वाक्षीट सॉल करनी है, इसे बच्चों को पहचानना है, और उसके First Sound में बच्चों को सर्कल कर देना है, जैसे Butterfly, जब हम बोल रहे हैं, तो First Sound क्या आ रहा है, ब, यानि की B को सर्कल करेंगे, Grabs, ग, it means G, Flower, फ, means F, Kite, क, स्टार्टिंग में क्या साउंड आ रहा है, क, यानि की K को सर्कल किया जाएगा, Book, ब, यानि की B को सर्कल करेंगे, Door का First Sound क्या आ जाता है, द, यानि की D को हम सर्कल करेंगे, Ice Cream, I, and X Mastery, X, ठीक हैं? Next Worksheet है, Write After Liter, कई बार ऐसा होता है, कि बच्चे जब Alphabets लिखते हैं, तो काफी सारे Mistakes करते हैं, तो इस Case में, आप बच्चों को इस सरकी Activity करवा सकते हैं, जैसे, P के After क्या आता है, Q, R के After, S, M के After, N, A के After, B, इस तरह से बच्चे लेटर को सिक्वेंस में लिखना सीखते हैं, Then After, Join the Laters, इसके बाद आप धीरे-धीरे करके, टू लेटर वर्ट्स बच्चों को जॉइन करके, उसे रेज करने के प्रैक्टीज भी करवा सकते हैं, जैसे, A, M, M, I, S, Is, T, O, To, D, O, Do, M, Y, My, आएं, कुछ इस तरह से, Our next worksheet is, Match with rhyming words, यहाँ पर बच्चों को rhyming words मैच करना है, rhyming words यानि ऐसे words, जिसे जब हम बोलते हैं तो same sound आती है, यानि कि same आवा जाता है, इस तरह के words के थुरू हम बच्चों को ना, बीट करने की practice करवा सकते हैं, जैसे, B, A, T, Bat, Bat से ही मिलता जूलता sound बच्चों को चूज करना है, और उसके साथ मैच कर देना है, तो कौन सा है, R, A, T, Rat, Bat, Rat, same sound आ रहा है, B, U, N, Bun, F, U, N, Fun, Bun, Fun, D, A, Y, Day, H, A, Y, Hay, Day, Hay, Day, Hay, P, I, N, Pin, T, I, N, Tin, Pin, Tin, and Nat, Pat, ओके, copy and write, यहाँ पर कुछ number names लिखे गए हैं, इसे जस्ट बच्चों को reach करते हुए, same to same यहाँ पर copy कर देना है, तो इस सरह से आप at least 2 to 3 या 3 to 4 words की practice बच्चों को number names की करवा सकते हैं, अगली मोक्षिट हमारी opposite words से है, इसके थूँ हम बच्चों की vocabulary को improve कर सकते हैं, जैसे happy, happy का opposite क्या होता है, विरुधाती शब्द क्या होता है, sad, happy, sad, big, small, big यानी बड़ा, small यानी छोटा, near, far, near यानी नस्दिक, far यानी दूर, dirty, clean, dirty यानी मैला, और clean यानी सापसुत्र, up, down, up यानी ऊपर, down means नीचे, fast, slow, okay, so dear friends, ये थी हमारे LKG क्लास की बच्चों के लिए English की कुछ important worksheet, I hope आज की इस वीडियो से आप सभी को काफी help मिली होगी, ऐसे ही और वीडियोस देखने के लिए आप हमारे description box को जरू check out करें, तो चलिए मिलते हैं अब हम next वीडियो में, till then, bye bye and take care.